खबर बड़वानी से मध्य प्रदेश अपनी संस्कृति और धार्मिक स्थलों को लेकर पूरे देश में पहचाना जाता है। देश का दिल कहे जाने वाले मध्य प्रदेश में ऐसे कई धार्मिक स्थल हैं जो लोगों की गहरी आस्था का केंद्र है। आज आपको ऐसे धार्मिक स्थान से रूबरू कराने जा रहे हैं कि चमत्कारी पार्श्वगिरी ग्वालबेड़ा तीर्थ के नाम से प्रसिद्ध है। ये धार्मिक स्थल बड़वानी ज़िले से तकरीबन चार किलोमीटर की दूरी स्थित सतपुड़ा की तलहटी पर बसा है। ये तीर्थ दूर दराज के क्षेत्र लोगों की आस्था का केंद्र बना है, जहाँ जैन धर्म के अनुयायियों ने निर्माण कार्य करवा कर इसे पार्श्वगिरी ग्वालबेड़ा नाम दिया। सपना जैन ने बताया, ग्वालबेड़ा पहाड़ी पर स्थापित शांति की मुद्रा की पाषाण प्रतिमा किसी समाजन के स्वप्न में आई और वहाँ होने के संकेत दिए थे, जिसके बाद से इस क्षेत्र के आदिवासियों के यहाँ गहरी आस्था है। मान्यता अगर किसी का पालतू जानवर गुम जाए या दूध न दे तो यहाँ आकर बाबा से मन्नत मांगने पर पशु मिल जाता है, दूध भी देने लगता है। इसलिए इलाके के लिए पालतू दुधारू पशु का पहला दूध यहाँ अर्पित करते हैं। किसान अनाज घर ले जाने से पहले यहाँ चढ़ाते हैं। गौरतलब है, ये तीर्थ स्थल पर एक ऐसा संजीवनी बूटी का काम करने वाला पेड़ जो कि गंभीर बीमारियाँ ठीक करता है। ये पेड़ कालांतर में इस क्षेत्र को सिद्धनगर भी कहा जाता था। इसी के चलते आसपास का इलाका सिद्ध माना जाता है। पहाड़ की चोटी पर जिस पर पेड़ के पास खुदाई में ये प्रतिमा निकली, उसके छाल और पत्तियों का लेप लगाने से हाथी पांव जैसे गंभीर बीमारी और चर्म रोग ठीक होते हैं। वर्तमान में कई ऐसे किस्से, कहानी, किंवदंती और जिन पर विश्वास करना कठिन है, लेकिन जब बात आस्था की हो तो अंधविश्वास की बातें गौड़ हो जाती हैं। ग्वालबेड़ा पहाड़ी की चोटी पर स्थित इस मूर्ति में मानने वाले की आस्था इसी का प्रतीक है। अब अंधविश्वास की हो ये बात या आस्था की हो या चमत्कार की, लेकिन यहाँ मन्नत मांगने वालों के लिए ये किसी चमत्कार से कम नहीं। इसलिए बरसों से यहाँ मानने वालों की भी कमी नहीं, परंतु कोरोना काल में यह मन्नत का केंद्र कहा जाने वाला तीर्थ स्थल में ताले बंद पड़े हुए थे, जिसको लेकर चारों तरफ सन्नाटा पसरा था। लेकिन धीरे धीरे देश से कोरोना का संक्रमण खत्म होने की कगार पर आने से एक बार फिर से दूर दराज से लोग आते हुए दिखाई दिए।
ग्वालबेड़ा की जो मूर्ति है उसकी एक तो ये विशेषता है, वहाँ पे जो एक वक्षार एक पेड़ है मूर्ति के ऊपर है, जो वक्षार का पेड़ कहा जाता है उसको, और उस पेड़ से चर्म रोग और अन्य बहुत सारी बीमारियाँ भी दूर हुई है, ऐसा कहते हैं। और वहाँ पर हमारे समाजजन को एक सपना आया था कि ये मूर्ति वहाँ पर है, उसको निकाली गई थी। और और भी बहुत से उस वृक्ष से हमको फ़ायदा मिला है, बहुत से लोग उसको मानते हैं कि इसकी छाल से अपन को कुछ न कुछ उपयोग मिल रहा है।
ग्वालबेड़े का नाम ग्वालबेड़े इसलिए रखा गया है, जहाँ तक मैं समझता हूँ, मैंने सुना है अपने पूर्वजों से कि उस क्षेत्र के आसपास के ग्रामीण क्षेत्र के लोग अपने पशुधन को चराने के लिए वहाँ ले जाते थे और चराते थे। वहाँ पर एक बहुत प्राचीन दिगंबर जैन समाज के तेईसवें तीर्थंकर भगवान पार्श्वनाथ की प्रतिमा विराजमान है। ये कहा जाता है कि उस क्षेत्र के का पशुधन चोरी हो जाता था तो उस के आसपास के लोग, नानी बड़वानी क्षेत्र के लोग, एक प्रतीकनुमा मिट्टी का पशु वहाँ रख करके मान्यता स्वरूप छोड़ के आ जाते थे या उस पशु का बांधने का रस्सी बाँध कर छोड़ के आ जाते थे और मान, मान्यता मानते थे कि हमारा पशु मिल जाएगा तो हम हमारी पशु की पहली धार का दूध यहीं पर आकर चढ़ाएँगे। इसलिए जहाँ तक मैं समझता हूँ, मैंने सुना समझा है, उसका नाम ग्वालबेड़ा रखा है।
ये प्रतिमा कैसे विस्थापित हुई वहाँ?
ये प्रतिमा वर्षों पूर्व पुरा है। ये हमारे जिन शासन के शास्त्रों में एक कथन आया है जिसमें उसको पीठर छत कहा गया है। पीठर छत मतलब बिच्छू की टेकड़ी। वहाँ पर कई वर्षों पहले असंख्यात बिच्छू हुआ करते थे।
KhabarBharatvarsh के लिए बड़वानी से आदित्य शर्मा की रिपोर्ट।
अपने शहर, अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि खबर हमारी, फैसला जनतंत्र का।